Hello students, this is class 5th, subject Hindi, and today I am going to teach you lesson 1. Your lesson is एक किरण। क्या नाम है लेसन का? एक किरण। ठीक है, तो इस एक किरण लेसन में आपकी जो ये पोएम है इसमें क्या बताया गया है कि जो सूरज की एक किरण, जब सूरज निकलता है उसकी जो एक किरण आती है तो उससे क्या-क्या परिवर्तन होते हैं, क्या-क्या होता है उसके बारे में बता रखा है। Okay, now listen carefully everyone. Now start the poem. रेशम जैसी हंसती खेलती नभ से आई एक किरण, आंचल भरकर मीठी मीठी खुशियां लाई एक किरण। कवि क्या कह रहा है कि नभ से यानी आसमान से एक किरण रेशम की तरह हंसती खेलती हुई आई और अपने साथ आंचल भरकर यानी ढेरों सारी बहुत मीठी मीठी खुशियां एक किरण अपने साथ लेकर के आई। ओके, नेक्स्ट इज पड़ी ओस की थी कुछ बूंदें झिलमिल झिलमिल पत्तों पर, उनमें जाकर ज्योति जगाकर ज्यों मुस्काई एक किरण। क्या कह रहा है कवि? ओस, ओस की बूंद क्या होती है, जैसे आपने भी देखा होगा पत्तों पर छोटी छोटी पानी की बूंदें आ जाती हैं, राइट। तो कवि कह रहा है कि उन्हीं पत्तों पर जब इसकी सूरज की किरण जाके पड़ती है उन पत्तों पर, तो ऐसा लगता है कि जो वो पत्तियां हैं वो भी मुस्कुरा रही हैं। ओके, नेक्स्ट, लाल लाल थाली सा सूरज उठकर आया पूरब में, फिर सोने के तारों जैसी नभ में छाई एक किरण। क्या कह रहा है कवि? जब सुबह सुबह मॉर्निंग में पूरब से जब सूरज निकलता है तो वो लाल लाल रंग का होता है, तो वो कैसा प्रतीत होता है, जैसे कोई लाल थाली लगी, ऐसा लगता है कोई लाल लाल थाली है, राइट। और फिर जब उसमें से किरणें निकलनी शुरू होती हैं, सूरज की जब किरणें चमकना शुरू होती हैं, तो वो सोने यानी गोल्ड के तारों के जैसी प्रतीत होती हैं कि आसमान में कोई गोल्ड के जो तार होती हैं, वायर जो होती हैं, ऐसा लगता है कि वो हैं। ओके, एक किरण से बदल गया जग, चिड़िया गाती गीत चली, हवा चली हिल उठे पेड़ सब, सबको भाई एक किरण। कवि क्या कह रहा है कि उस सूरज की एक किरण से सारा संसार बदल जाता है। जैसे सुबह होते ही चिड़िया जो है वो गीत गानी शुरू हो जाती है, ऐसा लगता है चहचहाने लगती हैं, ऐसा लग रहा है कि मानो वो गीत गा रही हैं। ठंडी ठंडी हवा चलनी शुरू हो जाती है और उन हवा चलने से जो पेड़ पौधे होते हैं वो हिलना शुरू कर देते हैं और ये सारा जो दृश्य होता है वो ऐसा लगता है जैसे इन सब को जो सूरज की किरण निकल रही है वो बहुत भा रही है, राइट। मतलब सबको बहुत अच्छी लग रही है, है ना। नेक्स्ट, सूरज आया दिन मुस्काया, जागी दुनिया भोर हुआ, नया नया मन ताजा जीवन, सब कुछ लाई एक किरण। यानी जब सूरज आता है तो दिन भी मुस्कुराने लगता है, ऐसा लग रहा है जैसे सारा दिन मुस्कुरा रहा है। जागी दुनिया यानी कि पूरा संसार जाग जाता है, सवेरा हो जाता है। जो भी सबका नया नया दिन आता है, नया नया मन होता है, और ये सब किसके कारण होता है? सूरज की एक किरण के कारण होता है। ओके, तो ये आपकी पोयम थी एक किरण, जिसको आप एक बार फिर से अच्छे से रीड करेंगे, राइट। अब हम चलते हैं नेक्स्ट पेज। नेक्स्ट पेज पे सबसे ऊपर आपके क्या दे रखे हैं? शब्दार्थ। इन शब्दार्थ को आपने नोटबुक में लिखना है और साथ में लर्न भी करना है, याद भी करना है। ओके स्टूडेंट्स, now अभ्यास कार्य। अब अभ्यास कार्य करते हैं हम, ठीक है। अभ्यास कार्य में फर्स्ट क्वेश्चन क्या है? श्रुत लेख लिखो। श्रुत लेख मतलब सुंदर सुंदर लिखना है, हमने सुंदर राइटिंग में लिखना है। यहाँ पे कुछ शब्द दे रखे हैं जिनको आपने सुंदर सुंदर अपनी राइटिंग, सुंदर सुंदर अपनी नोटबुक में लिखना है। ओके, फर्स्ट वर्ड is रेशम, आंचल, झिलमिल, ज्योति, चिड़िया एंड लास्ट is दुनिया। ये आपके शब्द हैं जिनको आपने नोटबुक में सुंदर राइटिंग में लिखना है। Okay, now see the next question, लिखित प्रश्न। चार क्वेश्चंस यहाँ पे हैं जिनके आपने आंसर लिखने हैं, किसके बेस पे? आपकी पोएम के बेस पे। ओके, जैसे फर्स्ट क्वेश्चन है किरण कैसी है। फर्स्ट लाइन आई थी रेशम जैसी किरण, आया था ना रेशम जैसी किरण। तो किरण कैसी है? किरण रेशम जैसी हंसती खेलती है। तो इसी तरीके से इन चारों क्वेश्चंस के आंसर आपने अपनी नोटबुक में लिखने हैं और इनके आंसर आपको वीडियो के एंड में मिलेंगे। Okay students, now see the next question. पद्यांश का संदर्भ सहित भावार्थ लिखो। भाव अर्थ यानी कि जो इनका भाव है उनका अर्थ लिखना है आपने, ठीक है। तो जैसे मैंने आपको पोएम समझाई थी उसी तरीके से इसका आंसर करना है। ओके, नाउ इस क्वेश्चन को हम बाद में डिस्कस करेंगे। Okay, now see the next question, बहुविकल्पीय प्रश्न। एक क्वेश्चन के थ्री ऑप्शंस आपने आपको दे रखे हैं यहाँ पे, बट इनमें से कोई ठीक एक ही है, ठीक है। तो क्वेश्चन पढ़ के जो राइट वाला आंसर है उस पे हमने निशान लगाना है। जैसे सी द फर्स्ट क्वेश्चन, नभ से कौन आई? कौन आई नभ से? किरण, परी या चिड़िया? किरण आई थी ना, तो फर्स्ट इसका आंसर साथ साथ में लगाएंगे। नभ से कौन आई, तो आंसर आएगा किरण, नंबर वन वाला किरण।
ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन, किरण क्या भर कर खुशियां लाई? क्या भर कर खुशियां लाई थी? थैला, मुट्ठी या फिर आंचल? तो किरण क्या भरकर खुशियां लाई थी? आंचल। वेरी गुड। ओके, तो सेकंड क्वेश्चन का आंसर आप लगाएंगे आंचल। थर्ड क्वेश्चन है, प्रातः काल के समय सूरज किस रंग का होता है? प्रातः काल यानी कि जब सुबह सुबह होती है, जब सूरज निकलता है तो किस रंग का होता है? लाल, पीला या हरा? लाल। हुआ था ना कि लाल लाल थाली सा प्रतीत हो रहा है ना, तो आंसर आएगा लाल। Okay, see the next question, Kiran के आने पर कौन गीत गाती हुई चली? बालिकाएं, चिड़िया या महिलाएं? और आंसर आएगा चिड़िया। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है, पंक्तियां पूर्ण करो। पंक्तियां यानी कि कुछ लाइनें दे रखी हैं आपको जो इनकम्प्लीट है, जिनको आपने कंप्लीट करना है। कहाँ से करना है? ये आपकी पोएम की लाइनें हैं, ठीक है, और पोएम से देख के आप इन लाइनों को कंप्लीट करेंगे बुक और नोटबुक दोनों में। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन, पद्यांश को पढ़कर सही उत्तर पर निशान लगाओ। ये आपको पद्यांश दे रखा है, एक पैराग्राफ दे रखा है, ये पोएम का ही है और इसके बेस पे जो क्वेश्चंस हैं इनके आंसर लिखने हैं। Okay, now read the paragraph. लाल लाल थाली सा सूरज उठकर आया पूरब में, फिर सोने के तारों जैसी नभ में छाई एक किरण। Okay, now read the first question. सूरज को किसके समान बताया गया है? सूरज को किसके समान बताया गया, कटोरी के या थाली के? सी द फर्स्ट लाइन, लाल लाल थाली सा सूरज, यानी कि सूरज को थाली सा बताया गया है, राइट? तो आंसर आएगा थाली के। अब ये साथ साथ में निशान लगाइए। फर्स्ट का आंसर क्या आएगा? थाली के। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सूरज किस दिशा में निकलता है? सूरज किस दिशा में निकलता है? ये तो आप सबको पता ही है ना, किस दिशा में? पूरब में। वेरी गुड। ओके, तो सेकंड का आंसर आएगा पूरब में। थर्ड क्वेश्चन, सोने के तारों जैसी कौन है? कौन है, चिड़िया या किरण? किरण। आंसर आएगा किरण।
फोर्थ क्वेश्चन, किरण कहाँ छाई है? नभ में या पृथ्वी पर? सूरज कहाँ से निकलता है? आसमान से निकलता है ना, तो उसकी किरण कहाँ छाएंगी? आसमान में ही छाएंगी ना पहले, तो नभ में। आंसर क्या लगाया? नभ में। ओके, नेक्स्ट देखिए भाषा ज्ञान। भाषा ज्ञान में फर्स्ट ये कह रहा है बात को समझो, क्या ध्यान से सुनेंगे ये, ठीक है। संज्ञा अथवा सर्वनाम की विशेषता बताने वाले शब्दों को विशेषण कहते हैं। यानी संज्ञा आपको पता ही है ना क्या होता है, तो संज्ञा और सर्वनाम की जो विशेषता बताता है उसको हम क्या कहते हैं? विशेषण कहते हैं। ओके, जैसे लाल सूरज, तो इसमें सूरज क्या है? संज्ञा शब्द है, और लाल क्या है? विशेषण। क्यों? क्योंकि उसने सूरज की विशेषता बताई है कि सूरज कैसा है, लाल है। ओके, तो जो संज्ञा या सर्वनाम की विशेषता बताते हैं वो विशेषण कहलाते हैं। That's why लाल यहाँ पे क्या हुआ? विशेषण। जैसे ये बता भी रहा है यहाँ लाल शब्द विशेषण है जो संज्ञा शब्द सूरज की विशेषता बता रहा है। आया समझ विशेषण क्या होता है? ओके, नेक्स्ट देखिए, अब जो हमने पढ़ा उसी के बेस पे हम इस क्वेश्चन को करेंगे। क्या क्वेश्चन है? संज्ञा शब्दों से पहले उचित विशेषण लगाओ। यानी यहाँ पे कुछ संज्ञा शब्द दे रखे हैं जिन, जिनके सामने हमने क्या लगाने, उनसे पहले विशेषण शब्द लगाने हैं। ओके, जैसे फर्स्ट वर्ड है हमारा किरण। किरण कैसी? लाल किरण हो सकती है, राइट। आगे जीवन, कैसा जीवन हो सकता है? सादा जीवन हो सकता है, है ना। तो इसी तरीके से हमें ये कंप्लीट करना है और इसके आंसर भी आपको बाद में मिलेंगे। ओके, जहां से आप देख के इनको बुक और नोटबुक दोनों में करेंगे, राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, समान अर्थ वाले शब्दों के जोड़े बनाओ। समान अर्थ यानी कि जो शब्द है वो तो अलग-अलग है, लेकिन उनके जो मीनिंग, जो अर्थ निकलेंगे वो एक जैसे होंगे। जैसे इन्होंने फर्स्ट एग्जाम्पल दे दिया सूरज और सूर्य, शब्द तो अलग-अलग हो गए लेकिन दोनों का मीनिंग तो सेम है ना, राइट। जैसे आकाश, इन जो बाकी के शब्द दे रखे हैं इनमें से ऐसा कौन सा शब्द है जिसका मीनिंग आकाश ही होता है? कौन सा है? नभ, ठीक है। तो हम यहाँ पे आकाश लिखेंगे और यहाँ पे नभ लिखेंगे। ओके, जैसे नेक्स्ट वर्ड हमारा दे रखा है भोर। भोर का मतलब क्या होता है? सुबह, सवेरा। तो यहाँ पे है कोई वर्ड ऐसा? ये रहा सवेरा, है ना। तो यहाँ पे लिखेंगे भोर और यहाँ पे लिखेंगे सवेरा। ओके, ऐसे ही हम बाकी भी कंप्लीट करेंगे एंड इसके आंसर भी आपको वीडियो के एंड में मिलेंगे।
सीधा नेक्स्ट क्वेश्चन, शब्दों का वाक्य में प्रयोग करो। यहाँ पे कुछ शब्द दे रखे हैं, रेशम, किरण, आंचल और जीवन। इनको आपने वाक्यों में प्रयोग करना है। ओके, तो इसका आंसर भी आपको लास्ट में मिलेगा। समझ आया आपको पूरा लेसन? जितने भी अभ्यास के क्वेश्चंस हैं विद वर्ड मीनिंग आपने अपनी बुक और नोटबुक दोनों में लिखने हैं। ओके स्टूडेंट्स, और साथ में लर्न भी करने हैं। And these are your answers. ये आपके आंसर हैं जो क्वेश्चंस मैंने आपको बताए थे कि वीडियो के एंड में आपको आंसर मिलेंगे, ये उन्हीं के आंसर है। जैसे फर्स्ट है लिखित प्रश्न, ये आपके क्वेश्चन आंसर हैं। नेक्स्ट में भाषा ज्ञान में विशेषण लगाओ, एक क्वेश्चन आया था, ये उसका आंसर है। यहाँ पे समान अर्थ वाले शब्द, ये उसका आंसर है और ये वाक्य बनाओ। ओके, तो यहाँ से देख के आप क्वेश्चंस को उनके आंसर के साथ कंप्लीट करेंगे। ओके।